आज के पाठ का शीर्षक है Chaayavad Aur Niraala. इस पाठ के अध्ययन के उपरांत आप छायावाद में निराला के महत्व को समझ सकेंगे। छायावाद की पृष्ठभूमि तत्कालीन परिस्थितियों से अवगत हो सकेंगे। छायावाद की प्रमुख प्रवृत्तियों और निराला के काव्य में उनकी अवस्थिति से परिचित हो सकेंगे और छायावाद के अन्य कवियों के बीच निराला की विशिष्टता तथा कविता के विकास में उनके योगदान को समझ सकेंगे। 1915 और 1920 ईस्वी में हिंदी कविता में पूर्व की काव्य प्रवृत्तियों से भिन्न नई प्रवृत्ति का उदय हुआ। इसे ही छायावाद कहा गया। इसे आरंभ करने का श्रेय नवोदित रचनाकारों को था, जिनमें जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला प्रमुख थे। आधुनिक हिंदी कविता के विकास में छायावाद का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। छायावाद ने अंतर्वस्तु के ही स्तर पर नहीं, शिल्प के स्तर पर भी हिंदी कविता को उत्कर्ष प्रदान किया। निराला छायावाद को प्रतिष्ठापित करने वाले कवियों में प्रमुख हैं। आधुनिक युग मध्ययुगीन परंपरा से भिन्न नवीन काव्य प्रवृत्तियों के उदय का युग है। भारतेंदु युग मध्ययुगीन काव्य प्रवृत्तियों और आधुनिक काव्य प्रवृत्तियों के लिए संक्रांति का युग है। द्विवेदी युग में राष्ट्रीय भावना प्रबल हुई तथा रीतिवादी काव्य परंपरा को नकारने पर बल दिया गया। लेकिन इस युग के कवियों ने सामाजिक विकृतियों को प्राचीन आदर्शों के आलोक में सुधारने का प्रयत्न किया। इसमें पुनरुत्थान की प्रेरणा काम कर रही थी। इतिवृत्तात्मकता और उपदेशात्मकता ने जीवन के प्रेम और सौंदर्य जैसे कोमल पक्ष का एक तरह से बहिष्कार ही कर दिया। यद्यपि इस युग में कविता खड़ी बोली में रची जाने लगी थी, लेकिन छंद युक्त होने पर भी वह गद्यात्मक थी। उसमें कोमलता, लयात्मकता और संवेदनात्मकता का अभाव था। छायावादी कविता इसी साहित्यिक परिस्थिति के विरुद्ध विद्रोह की उपज थी।
छायावाद को दो विश्व युद्धों के बीच के काव्य के रूप में भी जाना जाता है। प्रथम विश्व युद्ध का समय राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बड़े बदलावों का समय था। प्रथम विश्व युद्ध ने साम्राज्यवाद की चूलें हिला दी थी। 1917 ईस्वी में हुई रूसी क्रांति ने समूचे संसार पर गहरा असर डाला। भारत में यह स्वाधीनता संघर्ष का गांधी युग था। महात्मा गांधी ने स्वाधीनता संघर्ष को जन आंदोलन बना दिया था। गुलामी से मुक्ति की उद्दाम आकांक्षा राजनीति तक सीमित न रहकर प्राचीन रूढ़ियों, जाति, धर्म, संप्रदाय के भेदभाव आदि से मुक्ति के रूप में अभिव्यक्त हुई। यूरोपीय पुनर्जागरण से प्रेरित स्वच्छंदतावादी साहित्यिक आंदोलन ने नए कवियों को प्रेरित किया। Keats, Byron, Shelley, Wordsworth, Coleridge आदि रोमांटिक कवियों के लेखन ने साहित्यकारों को न केवल आकृष्ट किया, वरन प्रेरित और प्रभावित भी किया। छायावादी काव्य कई प्रवृत्तियों का समुच्चय है। उन सभी प्रवृत्तियों के मूल में है मुक्ति की भावना, स्वाधीनता की आकांक्षा। स्वाधीनता की इसी आकांक्षा के कारण छायावाद काव्य में राष्ट्र के प्रति गौरव और प्रेम की अभिव्यक्ति देखने को मिलती है। मुक्ति की चाह में ही छायावादी कवि प्रकृति से प्रेम करते हैं, रूढ़ियों से विद्रोह करते हैं, नारी को समता का अधिकार देते हैं, असीम के प्रति जिज्ञासा रखते हैं और आत्माभिव्यक्ति करते हैं। छायावाद में आत्माभिव्यक्ति का स्वर प्रमुख है। छायावाद के पूर्व यह स्वर हमें भक्त कवियों के आत्मनिवेदन और रीतिमुक्त कवियों की प्रेम की पीर की अभिव्यक्ति में ही देखने को मिलती है। छायावादी कवियों ने आरंभ में अपनी परिणानुभूति को अभिव्यक्त किया है। आगे चलकर जीवन के अन्य दुख दर्दों को स्वर मिला है। पंत ने मध्ययुगीन सामंती नैतिक बंधनों को झटकते हुए उच्छ्वास, आँसू और ग्रंथि में सीधे शब्दों में अपनी प्रणय भावना को व्यक्त किया है। जयशंकर प्रसाद अपने मधुमय जीवन की झांकी दिखाने में कोई संकोच नहीं करते। महादेवी वर्मा के काव्य में विरहानुभूति का, आत्मपीड़ा का स्वर ही मुख्य है। हालाँकि उनकी विकलता में शालीनता कपूट है, इसलिए मैं नीर भरी दुख की बदली कहने वाली महादेवी ने आत्माभिव्यक्ति के लिए रहस्यवाद का आश्रय लिया है। छायावादी कवियों में आत्माभिव्यक्ति की भावना निराला में सर्वाधिक है। उनकी कविताओं में उनका जीवन संघर्ष विद्यमान है। उनकी युवावस्था की कविताओं में एक तरह की ललकार, पौरुष, उत्साह और आवेग मिलता है। अभी न होगा मेरा अंत शीर्षक कविता में उनका अखंड आत्मविश्वास बोलता है।
अभी अभी ही तो आया है मेरे जीवन में मृदुल बसंत, अभी न होगा मेरा अंत। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूँगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूँगा मैं, द्वार दिखा दूँगा फिर उनको, हैं मेरे वे जहाँ अनंत, अभी न होगा मेरा अंत। उनके परवर्ती आत्मपरक गीतों में जीवन की असफलता, अभाव, पराजय और विषाद की आत्मकथा प्रस्तुत है। उनके संघर्ष और पराजय बोध को सरोज स्मृति में देखा जा सकता है। सुमनों के प्रति मैं अकेला, स्नेह निर्झर बह गया है जैसी कविताएँ भी सरोज स्मृति की भूमि पर ही रची गई हैं। स्वतंत्रता की भावना के कारण छायावादी कवि सामाजिक बंधनों से मुक्ति के लिए छटपटा रहे थे। एक ओर प्राचीन रूढ़ियों से मुक्त हो रहे थे तो दूसरी ओर उनमें नवीनता के प्रति गहरी ललक भी थी। कामायनी में श्रद्धा कहती है, प्रकृति के यौवन का श्रृंगार करेंगे कभी न बासी फूल। सुमित्रानंदन पंत, द्रुत झरो जगत के जीर्ण पत्र शीर्षक कविता में जो पुराना पड़ गया है, जीर्ण व जर्जर हो गया है और नवजीवन का सौंदर्य लेकर आने वाले नवयुग के उपयुक्त नहीं रह गया है, उसे बड़ी निर्ममता के साथ हटाना चाहते हैं और नवयुग का स्वागत करते हैं। रूढ़ियों के प्रति विद्रोह का भाव निराला में शेष छायावादी कवियों की अपेक्षा अधिक दृष्टिगत होता है। सामाजिक संकीर्णताओं और रूढ़ियों से मुक्त होते हुए निराला अपनी बेटी सरोज के विवाह में लग्न का मंत्र भी पढ़ते हैं और पुष्प सेज भी रचते हैं। तुम करो ब्याह तोड़ता नियम, मैं सामाजिक योग के प्रथम लग्न के पढ़ूँगा स्वयं मंत्र, यदि पंडित जी होंगे स्वतंत्र। निराला ने भावनाओं और विचारों के धरातल पर ही नहीं, भाषा, शैली, छंद के क्षेत्र में भी पुरानी रूढ़ियों से मुक्त होने का दृढ़तापूर्वक प्रयास किया। अपनी प्रणय अनुभूति की अभिव्यक्ति को हल्केपन से बचाते हुए दिव्य रूप देने तथा सामाजिक वर्जनाओं के दबाव के कारण छायावादी कवियों ने रहस्यवाद का आश्रय लिया। अज्ञात और असीम के प्रति जिज्ञासा ही रहस्य भावना है। छायावादी रहस्य भावना के सामाजिक आधार को स्पष्ट करते हुए डॉक्टर नामवर सिंह ने लिखा है, यह जो अज्ञात और असीम की अभिलाषा है वह वस्तुतः ज्ञात सीमाओं के असंतोष से ही उत्पन्न हुई है और यह असंतोष तथा अभिलाषा केवल दिमागी अय्याशी नहीं है, बल्कि इसका सामाजिक आधार है। यह असंतोष और महत्वाकांक्षा उस मध्यवर्गीय व्यक्ति का है जो मध्ययुगीन पारिवारिक और सामाजिक रूढ़ियों को तोड़कर उन्मुक्त वातावरण में सांस लेने के लिए आकुल हो रहा था।
वह प्राचीन सीमाओं से तो परिचित था, लेकिन नवीन क्षितिज की कोई स्पष्ट रूपरेखा उसके मन में न थी। वह इतना ही जानता था कि इन सीमाओं से परे जो कुछ है वह असीम है। छायावादी कविताओं में उस असीम के प्रति जिज्ञासा, उससे मिलने की आकांक्षा और तड़प तथा उससे मिलन का काल्पनिक सुख अभिव्यक्त हुआ है। सुमित्रानंदन पंत प्रकृति में अव्यक्त सत्ता का दर्शन करते हैं। महादेवी वर्मा ने परमात्मा के साथ अपनी अभिन्नता व्यक्त करने के लिए नवीन रूपकों का सहारा लिया है, जो उनकी अनुभूति की तीव्रता से अधिक सजीव हो उठे हैं। आत्मा और परमात्मा की अद्वैत स्थिति को वे अत्यंत भावुकता के साथ व्यक्त करती हैं। दूर तुमसे हूँ अखंड, सुहागिनी भी हूँ। अन्य छायावादी कवियों की भांति निराला ने भी प्रकृति के विविध उपकरणों में अज्ञात सत्ता को स्वीकार करते हुए विस्मय और जिज्ञासा प्रकट की है। किस अनंत का नीला अंचल हिला हिलाकर आती हो तुम सजी मंडलाकर। यमुने तेरी इन लहरों में किन अधरों की व्याकुलतान। निराला की रहस्य भावना में नव वेदांत का प्रभाव स्पष्टतः परिलक्षित होता है। राम की शक्ति पूजा में वे प्रकृति में ही शक्ति का विराट स्वरूप देखते हैं। आत्मा और परमात्मा की अभिन्नता को उन्होंने तुम और मैं कविता में स्पष्टतः प्रतिपादित किया है। प्रकृति सदा कविजनों का प्रिय विषय रही है। समय के साथ उसके प्रति दृष्टिकोण बदलता रहा है। आधुनिक काल के पहले प्रकृति का वर्णन प्रायः उद्दीपन के रूप में हुआ है। आधुनिक काल में प्रकृति को स्वतंत्र सत्ता प्राप्त हुई है और छायावाद में वह जीवंत हो उठी है। छायावादी कवि जिस मुक्ति की आकांक्षा रखते थे, प्रकृति उसकी प्रेरणा स्रोत थी। अतः प्रकृति के प्रति उनमें स्वाभाविक प्रेम था। उन्होंने प्रकृति सूक्ष्म और विराट दोनों रूपों को अपनी कविताओं में जगह दी है। प्रकृति के कितने रूप रंग छायावादी कविता में दिखते हैं, अन्यत्र दुर्लभ हैं। छायावादी कवियों की दृष्टि विविध अपरिचित और अदृश्य वस्तु स्थितियों की ओर गई और उन्होंने प्रकृति के अपरिचित दृश्यों को भी नवीन दृष्टि से देखा। जैसे संध्या सुंदरी कविता में निराला ने प्रकृति को सुंदरी का अपूर्व रूप दिया है। दिवसावसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही है वह संध्या सुंदरी परी सी, धीरे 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 तिमिरांचल में चंचलता का नहीं कहीं आभास। मधुर मधुर हैं दोनों उसके अधर, किंतु जरा गंभीर नहीं है उनमें हास विलास।
छायावादी कवियों ने प्रकृति के सर्वथा नए दृश्यों के अंकन के साथ पुराने दृश्यों को नए रूप में चित्रित तो किया ही, रूप, रस, रंग, गंध, ध्वनि, स्पर्श, स्वाद से जुड़े सूक्ष्म इंद्रिय बोध जगाने वाले दृश्यों का भी बड़े पैमाने पर चित्रण किया। वस्तुतः यह प्रकृति और मनुष्य के बीच नया संबंध था, जो छायावादी कविता के माध्यम से व्यक्त हो रहा था। नामवर सिंह के शब्दों में, प्रकृति ने मनुष्य में सौंदर्य बोध जगाया और मनुष्य ने उस सौंदर्य बोध के द्वारा प्रकृति में छिपे हुए नए नए सौंदर्य का उद्घाटन किया। Hindi साहित्य में प्रत्येक युग में नारी का महत्वपूर्ण स्थान रहा है, लेकिन उसे स्वतंत्र व्यक्तित्व की प्राप्ति छायावाद में हुई है। आदिकाल में वह युद्ध एवं वीरतापूर्ण वर्णनों की मुख्य प्रेरणा है। भक्ति काल में कभी आराधना तो कभी निंदा की पात्र। रीति काल में वह प्रायः भोग की वस्तु है। आधुनिक काल में उसके प्रति दृष्टिकोण बदल गया। वह न अभिहीन रही न त्याज्य। भारतेंदु युग में उसके उद्धार की चर्चा है। द्विवेदी युग में उसके प्रति सहानुभूति का भाव है, किंतु नारी को पुरुष ने अपने ही समान मनुष्य के रूप में स्वीकार किया छायावाद में ही। इसका कारण भी स्वाधीनता की चेतना ही है। बीसवीं शताब्दी में नारी शिक्षा में प्रगति हुई, इसके कारण लड़कियाँ, स्त्रियाँ व्यापक कार्य क्षेत्र में आई। सामाजिक जीवन के साथ ही उन्होंने राजनीतिक आंदोलनों में भी बढ़ चढ़ कर भाग लेना प्रारंभ कर दिया। साहित्य में अब उनके प्रति दया का भाव नहीं, समानता का भाव दिखने लगा। कामायनी में जयशंकर प्रसाद ने नारी को श्रद्धा और पुरुष को विश्वास रूप में देखा। जीवन के विविध प्रसंगों में निराला ने नारी के रमणीय और उदात्त रूप का सजीव चित्रण किया है। अन्यत्र यह दुर्लभ है। वे पारिवारिक संदर्भ के द्वारा रति भाव की गरिमा प्रस्तुत करने में अन्यतम है। अपनी एक रचना में प्रिय के साथ नए बिहार में जागी स्वयं किया कि प्रातःकालीन देह कांति का अंकन करने के बाद उसे त्याग के सूत्र में पिराई हुई मुक्ति पात्र बना देते हैं। हेर उर पट फेर मुख के बाल, लख चतुर्दिक चली मंदप मराल, गेह में प्रिय स्नेह की जय माल, वासना की मुक्ति मुक्ता त्याग में त्यागी। नायिका के व्यवस्थित होकर उठने और चलने के साथ जैसे वासना विदा हो जाती है, शेष रह जाता है उसका मुक्तिदायी उल्लास। वह स्वयं मुक्तक है और नायक को भी मुक्त करने वाली है। तुलसीदास में तुलसीदास का कामातुर रूप देखकर रत्नावली में पुरुष की संस्कारबद्ध वासना को धक्का देने वाली आधुनिक नारी जाग जाती है। जागी योगिनी अरूप लग्नि वह खरी शीर्ण प्रिय भाव मग्नक निरुपमिता।
रत्नावली ने अपने इस विराट रूप में जब तुलसीदास को धिक्कारा तो कवि की आँखों में नारी का और ही रूप दिखाई पड़ा। देखा बामा वह न थी, अनल प्रतिमा वह, इस ओर ज्ञान उस ओर ज्ञान, हो गया भस्म वह प्रथम भान, छूटा जग का जो रहा ध्यान, जड़िमा वह, देखा शारदा नील वसना, हैं सम्मुख स्वयं सृष्टि रसना, जीवन समीर शुचि निःश्वसना वरदात्री। इसी रत्नावली की प्रेरणा से तुलसीदास तुलसीदास बने, यह याद दिलाने की जरूरत नहीं। छायावाद में नारी को अपना स्वतंत्र अस्तित्व और व्यक्तित्व प्राप्त हुआ है। उसे पुरुष के साथ बराबरी का अधिकार मिला है। संभवतः यही कारण है कि छायावाद में स्त्री प्रायः प्रेयसी के रूप में चित्रित है। नारी के प्रति बदला हुआ दृष्टिकोण नारी सौंदर्य के चित्रण में भी देखने को मिला और प्रणय संबंधों की अभिव्यक्ति में भी। नारी सौंदर्य में शरीर की अपेक्षा भावों को महत्व दिया जाने लगा तथा प्रेम कविताओं में भावनाओं के आवेग की अभिव्यक्ति हुई। छायावादी कवियों की मुक्ति की आकांक्षा ने उन्हें देश प्रेम और स्वतंत्रता की भावनाओं को व्यक्त करने वाली कविताएँ रचने के लिए प्रेरित किया। महादेवी वर्मा के लिखे गए भारत जननी अम्ब तेरी विजय है, बंदनी जननी तुझे मुक्त कर देंगे और मस्तक देकर आज खरीदेंगे हम ज्वाला शीर्षक गीत प्रभात फेरियों में गाए जाते थे। छायावादी देश प्रेम कितना भावनात्मक और व्यापक था, इसे प्रसाद के चंद्रगुप्त नाटक में कार्नेलिया के द्वारा गाए हुए इस गीत से अनुभव किया जा सकता है। अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। यह तथ्य महत्वपूर्ण है कि निराला की प्रथम प्रकाशित कविता एक देशभक्तिपूर्ण गीत जन्मभूमि है, जिसमें उन्होंने पूरी विह्वलता से कहा है, मुकुट शुभ्र हिमागार, हृदय बीच विमलहार, पंच सिंधु ब्रह्मपुत्र, रवि तनया गंगा, विंध्य विपिन राजे घन, घेर युगल जंगा, बधिर विश्व चंकित भीत, सुन भैरव बानी, जन्मभूमि मेरी है जगन महारानी। निराला अपनी प्रसिद्ध वाणी वंदना में प्रिय स्वतंत्र रव अमृत मंत्र नव भारत में भर दे का वर मांगते हैं। छायावादी कविता में काव्य की नवीनता के साथ शिल्प की नवीनता के भी दर्शन होते हैं। यहाँ इतिवृत्तात्मक और स्थूल वर्णन की अपेक्षा कल्पना शक्ति और सूक्ष्म वर्णन पर विशेष बल दिखाई पड़ता है। संक्षेप में Chaayavad Aur Niraala के काव्य की शिल्पगत विशेषताओं को देखा जा सकता है।
कल्पना छायावादी कविता की वह शक्ति है जिसके द्वारा भाव, भाषा, छंद, रूप और शैली में नवीनता का संचार हुआ। छायावादी कवियों की स्वाधीन चेतना ने कल्पना के पंखों पर ही उड़ान भरी। कल्पना छायावादी कविता का मेरुदंड है। छायावादी कवि बिना किसी संकोच के कल्पना को अपना सर्वस्व मानते रहे। जयशंकर प्रसाद ने काव्य में कल्पना के शीर्ष स्थानीय महत्व को स्वीकार करते हुए उसे विशद व्योम समान कहा है। पंत की स्वीकारोक्ति है कि कोई भी गंभीर, व्यापक तथा महत्वपूर्ण अनुभूति काल्पनिक होती है। निराला के लिए कविता कल्पना के कानन की वह रानी है जो हौले पांव से कवि के पास आया करती है। कल्पना के कानन की रानी, आओ आओ मृदुपद मेरे मानस की कुसुमित वाणी। छायावादी कवियों में पाई जाने वाली रहस्य भावना भी कल्पना की उपज मानी जाती है। असीम और अनंत की बातें करते हुए वे कल्पना का ही सहारा लेते हैं। वस्तुतः जीवन और जगत में जो कुछ सुंदर और उदात्त है, उसे छायावादी कवियों ने कल्पना का नाम दिया है। उनका भावावेग जितना तीव्र है, कल्पना उतनी ही उदात्त है। भारतेंदु युग में खड़ी बोली में कविता केवल आरंभ भर हुई थी। काव्य भाषा ब्रजभाषा ही बनी रही। द्विवेदी युग में खड़ी बोली काव्य भाषा के पद पर आसीन हो गई, लेकिन उसमें गद्यात्मकता अधिक थी। छायावाद को द्विवेदी युगीन इतिवृत्तात्मकता के विरुद्ध उपजा हुआ काव्यांदोलन इसलिए कहते हैं कि वहाँ वर्णन की जगह छंद और लय के अनुकूल पद रचना पर जोर दिया गया। छायावादी कवि शब्द चयन में अर्थ के प्रति अतिशय सजग रहते थे। उनका ध्यान शब्दों के नाद सौंदर्य पर भी रहता था। कविता में वे जो प्रभाव पैदा करना चाहते थे, उसी के अनुकूल शब्दों का प्रयोग करते थे। शब्दों के चयन से ही छायावाद के चारों प्रमुख कवियों की कविताएँ अलग अलग पहचानी जा सकती हैं। निराला की बादल राग की पंक्तियाँ वर्षा का अत्यंत प्रभावशाली चित्र खींच देती हैं। झूम झूम मृदु गरज गरज घन घोर, राग अमर अंबर में भर निजरोर, झर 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 निर्झर गिरिसर में, घर मरु तरु मरमर सागर में, सरित तरित गति चकित पवन में मन में, बिजन गहन कानन में, आनन आनन में रब घोर कठोर, राग अमर अंबर में भर निजरोर। संगीतात्मकता, ध्वन्यात्मकता, लाक्षणिकता और प्रतीकात्मकता निराला की भाषा की स्वाभाविक विशेषताएं हैं।
छायावादी कवियों की मुक्ति की आकांक्षा उनके छंद विधान में भी देखने को मिलती है। भावावेग की प्रधानता के कारण उनके छंद प्रायः प्रगीतात्मक हैं। अपनी नूतन भावनाओं की सटीक अभिव्यक्ति के लिए उन्होंने कुछ पुराने छंदों को नया रूप दिया है तो नए छंदों की तलाश भी की है। प्रसाद ने आल्हा, पंत ने लावनी तो निराला ने कजली का प्रयोग किया है। पुराने छंदों में रोला का अधिक प्रयोग हुआ है। पंथ की परिवर्तन, शीर्षक कविता और कामायनी का संघर्ष सर्ग इसी में रचा गया है। छंद के क्षेत्र में छायावादी कविता का सर्वाधिक उल्लेखनीय योगदान है मुक्त छंद, जिसका श्रेय सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को है। निराला ने कविता की मुक्ति को मनुष्यों की मुक्ति से जोड़ते हुए परिमल की भूमिका में मुक्त छंद की अवधारणा प्रस्तुत की है। मनुष्यों की मुक्ति की तरह कविता की भी मुक्ति होती है। मनुष्यों की मुक्ति कर्मों के बंधन से छुटकारा पाना है और कविता की मुक्ति छंदों के शासन से अलग हो जाना। मुक्त छंद छंदों के बाह्याडंबर से मुक्त है। इसमें तुक, मात्राओं की गिनती, सम विषम चरणों की बाध्यताएँ नहीं है। भावावेग के अनुकूल चरणों में विस्तार या संकोच है। यहाँ यह स्पष्ट कर देना उचित है कि मुक्त छंद का अर्थ छंदहीन नहीं है। मुक्त छंद में लय का प्रवाह होता है, वही उसे छंद का रूप देता है। कवि की सौंदर्य चेतना की शक्ति और सीमाएँ उसके बिंब विधान में भी परिलक्षित होती हैं। बिंब का सौंदर्य सर्वप्रथम आकृष्ट करता है। छायावादी कवियों ने बिंब के लिए प्रायः चित्र शब्द का प्रयोग किया है और चित्र विधान के प्रति आग्रही रहे। प्रकृति के प्रति गहरे लगाव के कारण छायावादी कवियों के अधिकतर बिंब प्रकृति से लिए गए हैं। प्रसाद के बिंब प्राय इतिहास, पुराण, धर्म और दर्शन से संबद्ध है। पंथ के बिंबों के चयन में इंद्रिय बोध के प्रति सजगता दिखाई पड़ती है। महादेवी के यहाँ बिंबों का दोहराव अधिक है, जिनसे वे घिसकर प्रतीक हो गए हैं। निराला के बिंब तीव्र भावावेग जगाने वाले हैं। डॉक्टर केदारनाथ सिंह के मतानुसार व्यापकता की दृष्टि से निराला के बिंब आधुनिक जीवन के प्रायः प्रत्येक क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। अकेले निराला ही ऐसे हैं जिनकी कविताओं में अत्याधुनिक सभ्यता तथा संस्कृति के क्षेत्रों से गृहीत बिंब भी कभी-कभी मिल जाते हैं। कविता में अनुभूति के अकथनीय अंगों का कथनीय और संप्रेषणीय बनाने के लिए प्रतीकों का सहारा लिया जाता है। सूक्ष्म सौंदर्य की अनुभूति और अभिव्यक्ति के लिए प्रतीक का प्रयोग अनिवार्य हो जाता है। अतः सूक्ष्म सौंदर्य पर मुग्ध छायावादी कवियों को भी प्रतीकों का आश्रय लेना पड़ा है।
प्रकृति से अत्यंत लगाव के कारण छायावादी कवियों ने प्रायः प्रकृति के प्रतीकों का चयन किया है। महादेवी वर्मा के यहाँ दीप, बादल, समीर, झंझा, फूल आदि प्रतीक हृदय की वेदना, विरह, मिलन आदि भावों को अभिव्यक्त करते हैं। कामायनी के प्राय सभी प्रमुख पात्र प्रतीकात्मक अर्थ रखते हैं। पंत ने मधुप, गुंजन, सागर, पुलीन, पल्लव जैसे प्रतीकों का प्रयोग विभिन्न भावों की अभिव्यक्ति के लिए किया है। निराला ने राम की शक्ति पूजा में चक्र, त्रिकुटी, सहस्रार जैसे साधना मूलक प्रतीकों का प्रयोग किया है, जो सिद्धों और संतों को बहुत प्रिय रहे। निराला का काव्य वस्तु और शिल्प दोनों ही दृष्टियों से Hindi साहित्य की महत्वपूर्ण उपलब्धि है। आचार्य शुक्ल ने उनके कवि व्यक्तित्व में बहुवस्तु स्पर्शनीय प्रतिभा को रेखांकित किया है। उनका काव्यमय, काव्यगत वैविध्य संवेदना और शिल्प दोनों को समृद्ध करने वाला है। उनकी प्रकृति संबंधी दृष्टि में नवीनता और ताजगी है तो अभिव्यंजना की दृष्टि से सूक्ष्म वक्रता है, जिसे उन्होंने मानवीकरण, विरोधाभास और विशेषण विपर्य जैसे अलंकारों के प्रयोग से सिद्ध किया है। उनकी कविता में व्यक्तिनिष्ठता और सामाजिक प्रतिबद्धता का अद्भुत रसायन है। उन्होंने भौतिक और आध्यात्मिक संस्कृतियों के बीच समन्वय की चेष्टा की है। इनकी सामाजिक प्रतिबद्धता को प्रगतिवाद में विकसित होने का अवसर मिलता है तो व्यक्तिवादी चेतना आगे चलकर प्रयोगवाद और नई कविता में विकास पाती है। समकालीन कविता निराला के मुक्त छंद की ऋणी है। यद्यपि निराला की मूल काव्य भूमि छायावाद ही है, लेकिन वे महान उपलब्धियों और संभावनाओं के कवि हैं। इस रूप में वे छायावाद के विशिष्ट हस्ताक्षर हैं। निष्कर्षतः हम यह कह सकते हैं कि छायावादी कविता राष्ट्रीय जागरण की अभिव्यक्ति थी तथा द्विवेदी युगीन साहित्यिक परिस्थितियों के विरुद्ध विद्रोह की उपज थी। विद्रोह का यह भाव निराला में सर्वाधिक था। निराला ने छायावाद को नव जागरण का संदेशवाहक माना था। निराला के काव्य में वस्तुगत छायावादी प्रवृत्तियाँ, आत्माभिव्यक्ति, रूढ़ियों से मुक्ति, रहस्यवाद, प्रकृति प्रेम, नारी स्वातंत्र्य की भावना, राष्ट्रीयता की भावना विद्यमान है। निराला के काव्य में छायावादी शिल्पगत प्रवृत्तियों में कल्पनाशीलता, चित्रात्मकता, नाद सौंदर्य, संगीतात्मकता, लाक्षणिकता, प्रतीकात्मकता आदि देखने को मिलती है। छायावादी शिल्प की दृष्टि से ही नहीं, आधुनिक कविता के विकास में भी मुक्त छंद निराला की अमूल्य then है और निराला ने बाद की Hindi कविता को गहराई से प्रभावित किया है।